हेलो एवरीवन, आज है 15 फरवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Syncom Formulations के बारे में। छोटी सी फार्मा कंपनी है ये, कोविड के दौरान काफ़ी बड़ी तेज़ी हमें शेयर प्राइस में देखने को मिली थी, साथ ही साथ इनके रेवेन्यू और प्रॉफिट में भी देखने को मिली थी क्योंकि डिमांड बढ़ गई थी। लेकिन उसके बाद अगर आप देखो तो धीरे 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 डिमांड वहीं पर आ चुकी है जो कोविड से पहले की थी। तो इसका असर ये भी हुआ कि शेयर प्राइस भी गिरे, प्रॉफिट्स भी गिरा, रेवेन्यू भी गिरा। वीडियो में इनके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स आए हैं, उसके बारे में बातचीत भी करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Syncom Formulations शेयर देखा जाए तो भैया सात रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। एक पेनी स्टॉक कह सकते हो आप इसको, और बहुत कम होता है कि किसी पेनी स्टॉक्स में आपको प्रॉफिट देखने को मिले। जनरली पेनी स्टॉक्स लॉस ही करते हैं, लेकिन ये प्रॉफिटेबल है। हर क्वार्टर में इसने मुनाफा कमाया है, लॉस नहीं किया है, ये एक अच्छी बात है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो पिछले एक महीने के अंदर Syncom Formulations का जो शेयर है वो पंद्रह परसेंट तक गिर चुका है, वो ये लगातार गिर रहा है। क्योंकि देखो, जब भी बाजार एक बड़े दिक्कत से गुजरता है तो जो छोटी कंपनियां होती है, जो पेनी स्टॉक होते हैं, उनकी सबसे ज़्यादा पिटाई होती है। यहाँ पर एक साल की अगर हम बात करें तो पिछले एक साल में पैंतालीस परसेंट तक गिरा है और जो लो बना है वो साढ़े छः रुपये का बना है। अब देखिए, इससे पहले भी हम देखें तो एक बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली थी, साढ़े छः पे गया, बाउंस बैक कर गया था ये, वापस दस रुपये के करीब पहुंचा, फिर लंबा समय आठ रुपये की रेंज में बिताया, फिर एक झटके में भाग गया, फिर वापस टूटना शुरू हुआ और जो टूट रहा है वो लगातार टूट रहा है, ये कहीं पर रुकने का नाम नहीं ले रहा है। यहाँ पर अगर आप तीन साल की भी बात करोगे तो पिछले तीन सालों के अंदर सिनकॉम में आठ सौ पचासी परसेंट का ग्रोथ तो है। अब देखिए शेयर कहाँ पे था, पचास पैसे के आसपास था, पचास पैसे का शेयर, बड़ी रफ्तार बनी थी यहाँ पर, साढ़े साढ़े अट्ठारह उन्नीस तक गया ये। उसके बाद अभी टूटना शुरू हुआ है और शायद अभी भी थोड़ा बहुत टूट सकता है आने वाले दौर में। कंपनी देखें तो छोटी सी कंपनी है, छह सौ पचहत्तर करोड़ का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स अगर हम देखने की बात करें तो मुश्किल से दस लाख के वॉल्यूम्स हमें देखने को मिल रहे हैं, बहुत कम क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि कंपनी के प्रॉफिट्स और रेवेन्यूज, कंपनी का जो रेवेन्यू है वो सत्तावन करोड़ का है। पिछले क्वार्टर में भी ये पिछले साल के क्वार्टर में भी ये सत्तावन करोड़ ही था। प्रॉफिट हुआ है चार करोड़ पंद्रह लाख, पिछले साल के भी इसी क्वार्टर में प्रॉफिट था सिर्फ चार करोड़ का, तो कोई उतना बड़ा जंप नहीं है। हाँ, थोड़ा बहुत नाम मात्र का कह सकते हो कि हाँ चलो आया है, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं है। जो ईयर ऑन ईयर ग्रोथ होना चाहिए वो नहीं है, और हालांकि एक्सपेक्टेड था, ठीक है। तो अभी शेयर भी गिर रहा है, प्रॉफिट्स भी गिर रहे हैं, तो अभी शेयर वहां पर जाने की कोशिश कर रहा है कोविड प्री कोविड लेवल तक। हालांकि प्री कोविड लेवल तो एक रुपए से भी कम था, तो उतना नीचे नहीं जाएगा ये, लेकिन हाँ चांसेस है कि ये आपको शायद पाँच रुपए के आसपास ज़्यादा नजर आ सकता है शॉर्ट टर्म के लिए। वापस एक कुछ न्यूज़ आएगी, ये भाग जाएगा, ऐसा भी होगा बीच बीच में। सिनकॉम को अगर हम देखें तो प्रमोटर के पास बहुत बड़ी होल्डिंग है और बाकी बड़े फंड हाउस हाथ नहीं डाल रहे हैं यहाँ पर। कंपनी के ये वेबसाइट्स है, अगर आप जाओगे डो, तो डोमेस्टिक इंटरनेशनल दोनों ही हैं। अगर आप कहीं पे भी चले जाओ तो आपको पता चलेगा कि कंपनी छोटी छोटी चीज़ें बनाती है, बहुत छोटी छोटी चीज़ें। चाहे लाइफ केयर की अगर हम बात करें तो उससे रिलेटेड कुछ चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। ये इसके अलावा अगर हम न्यूट्रिशंस की बात करें तो उससे रिलेटेड आपको कुछ चीज़ें यहाँ पर मिल जाएंगी। कई सारी विटामिन डी हो गया, विटामिन ए हो गया, बूस्टर वगैरह हो गया, मल्टी विटामिन्स हो गए। लेकिन यहाँ पर आप एक समझो, ठीक है, प्रॉब्लम क्या है, आपको देखने में लगे यार अच्छी तो चीज़ है यार, ठीक है, ओमेगा थ्री फिश ऑयल वाली टैबलेट्स हो गई, मल्टी विटामिन, तो लोग लगे यार ये तो हमारी नेसेसिटी तो है ही, लेकिन प्रॉब्लम पता है क्या है कि इनकी डिमांड भी है क्या, मतलब लोग इनकी खरीदते हैं क्या, ठीक है। मल्टीविटामिन्स वगैरह जहाँ पर आते हैं तो भैया बहुत सारी कंपनीज है, बहुत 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 सारी कंपनी, कई सारी कंपनीज आ जाती है यहाँ पर, तो यहाँ इनसे कौन खरीदेगा, तो ये एक सबसे बड़ा इश्यू है। इसके अलावा जो बाकी की चीज़ें हैं, जो छोटी छोटी चीज़ें चीज़ें ग्लव्स बनाना हो गया, ठीक है, सर्जिकल वाली चीज़ें जो हो गई यहाँ पर, ठीक है, सिरिंज हो गया, फिर बोतल्स वगैरह हो गई, कार्टन्स वगैरह हो गए यहाँ पर, और भी कई सारी छोटी छोटी जो, जो चीज़ें होती है जो अस्पताल में इस्तेमाल होती है वो बनाती है ये कंपनी। तो वहाँ पे थोड़ी सी डिमांड है, लेकिन ये मल्टीविटामिन्स वगैरह डेफिनेटली है ज़रूर इनका, लेकिन फिर भी उतना ज़्यादा इनका बिकता नहीं है बाकियों का, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है वहाँ पर। कंपनी की अगर हम बात करूँ, Syncom Formulations की मैं बात करूँ तो वॉल्यूम्स कुछ खास अच्छे नहीं देखने को मिल रहे हैं। 25% लोग according to money control user कह रहे हैं कि बेचो और भाग जाओ, 75% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। कंपनी में जो लास्ट ट्रांजेक्शन हुए हैं ना वो खरीदारी के हुए हैं, इनसाइडर 2022 के। 2022 में चार ट्रांजेक्शन हुए हैं, चारों के चारों खरीदारी के हुए प्रमोटर की तरफ से, जो कि अच्छी बात है। कंपनी के रेवेन्यू अगर आप देखो तो जैसे कि मैंने कहा कि कोविड में बढ़ गए थे, 245 करोड़ 200 करोड़ का रेवेन्यू इनका हो गया था, बढ़ गया था ये, लेकिन अब ड्रॉप हो रहा है, अभी इतना ही रहेगा, ठीक है। लेकिन दिक्कत आई है प्रॉफिट्स में, ये कोविड के टाइम पे डिमांड थी, ठीक है, तो जो प्रॉफिट 10 करोड़ 12 करोड़ का था वो वो सीधा 30 करोड़ पे चला गया, लेकिन 22 में ये गिर कर वापस 19 पर आ गया। अभी भी देखो तो 4 करोड़ साढ़े चार करोड़ का ही प्रॉफिट है, तो देखने को मिलेगा आपको 16 से 18 करोड़ के आसपास का 2023 में, तो प्रॉफिट गिर रहा है इनका, और ये एक साइन ज़रूर है कि भैया हाँ दिक्कत तो है अभी इस कंपनी में। सिनकॉम देखा जाए तो 37 का इसका पीई है, शायद थोड़ा सा और करेक्शन ज़रूरी है। 33 का सेक्टर पीई है, थोड़ा सा और अगर नीचे आएगा जैसे कि 5 रुपए के आसपास अगर ये पहुंचता है तो डेफिनेटली वो एक अच्छा वैल्यूएशन होगा बाइंग को, को लेकर, क्योंकि अभी महंगा तो नहीं है लेकिन उतना अट्रैक्टिव भी नहीं है, पेनी स्टॉक के हिसाब से उतना अट्रैक्टिव भी नहीं है। तो यहाँ पर अगर ये 7 रुपये पर है अभी हाल फिलहाल में, लेकिन अगर ये गिरता है 5 रुपये के आसपास आता है, पाँच मतलब 5 से 6 रुपये के आसपास आता है, तो जो, तो जो इसका जो पी रेशियो है ना वो 30 के आसपास चला जाएगा। तब कह सकते हैं कि हाँ शायद अब यहाँ पर सेक्टर पी से नीचे आ चुका है, शायद अब वैल्यूएशन थोड़ा सा सस्ता हो चुका है, शायद अब खरीदारी के मौके बन सकते हैं।
दूसरी तरफ अगर मैं शेयर होल्डिंग की बात करूँ तो सबसे अच्छी बात यहाँ पे कि प्रमोटर खरीद रहे हैं, लेकिन एक नेगेटिव चीज़ ये भी है कि बड़े फंड हाउस हाथ नहीं डाल रहे, चाहे म्यूचुअल फंड हो, डोमेस्टिक हो या एफ हो। और रिटेल इन्वेस्टर के पास ज़रूर है होल्डिंग, 36.55% है रिटेल इन्वेस्टर के पास, 12.88 है अदर पार्टीज़ के पास। अब जून से मैं कंपेयर करूंगा तो उतनी ही होल्डिंग पहले भी थी प्रमोटर की, अभी भी उतनी ही होल्डिंग है, रिटेल भी उतने ही थे, अभी भी उतने ही हैं, कोई ज़्यादा बड़ा फर्क नहीं पड़ रहा है यहाँ पर, ठीक है। जो है वो रखे हुए है, जो नहीं है वो नहीं ही है यहाँ पर। तो देखो मैं इतना कहूँगा सिनकॉम कि दिक्कत है थोड़ी बहुत डेफिनेटली, क्योंकि डिमांड हमने बहुत बार राइज देखा कोविड के दौरान, बाद में उसी तरीके का श्रिंक भी हमने देखा, तो वही है, वहीं पर जाने की कोशिश कर रहा है जहाँ से शुरू हुआ था ये। तो एक रुपये तक तो नहीं जाएगा क्योंकि वहीं से शुरू हुआ था, लेकिन मुझे लगता है कि जो मौके बनेंगे वो शायद पाँच रुपये के आसपास बन सकते हैं, तो नज़र वहाँ पर होनी चाहिए। और भी कुछ छोटी सी पेनी स्टॉक कंपनियां हैं, एक है विकास लाइफ केयर, चार रुपये का ये शेयर है, अच्छा प्रॉफिट इसने दिखाया था इस बार। सुजलॉन एनर्जी नौ रुपये का ये शेयर है। ऊर्जा ग्लोबल ये भी नौ रुपये का शेयर है। और अगर आप चाहते हैं कि मैं इनमें से किसी के ऊपर वीडियो बनाऊं तो जिस किसी के ऊपर आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं उसका नाम कमेंट में लिखिएगा, जिसकी सबसे ज़्यादा कमेंट आएगी अगला वीडियो उसी के ऊपर होगा। वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Syncom Formulations के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.